नमो नमः। सच्चिदानन्दरूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रयविनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नुमः। नारद उवाच। Shrimad Bhagwat महापुराण और उनमें जो अमृत है उसका हम पान कर रहे हैं। शास्त्र में लिखा है वो भागवत में कि बहुत जन्म का जब पुण्य इकट्ठा होता है तो ये भागवत श्रवण का मौका मिलता है। तो जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो समझना कि आपके बहुत जन्म के पुण्य उदय हो गए। बहुना जन्मना मानते ज्ञानवान प्रपद्यते, वो बहु जन्म के बाद। तो चलो आप ऐसे ही इतना जो अच्छी बात आपके लिए यही है कि आप भागवत का श्रवण कर रहे हैं। मैं बोल रहा हूँ वो अलग बात है, पर आप जो श्रवण कर रहे हैं तो आपका भाग्य कितना बड़ा है। नारद उवाच वेद वेदांत गोशैश्च गीता पाठै प्रबोधितं भक्ति ज्ञान वैराग्याणां नोदतिष्ठत्रिकं यदा। नारद जी ने कहा मैंने वेद वेदांत की ध्वनि और गीता पाठ करके उन्होंने बहुत जगाया, किंतु फिर भी भक्ति ज्ञान और वैराग्य ये तीनों नहीं जगे। अभी देखो उसमें कुछ समझने की बात है, ऐसे जैसे मैं लोग पढ़ जाते हैं ऐसा नहीं है। वो क्या है कि वेद वेदांत, तो जो लोग वेद को जानते हैं वेदांत को जानते हैं, तो यदि गीता का पाठ करते हैं तो क्या आपको भक्ति ज्ञान और वैराग्य हो जाएंगे? क्या आपका जो कॉन्शियसनेस है, अंदर की जो भीतर की जो चैतन्य शक्ति जगेगी? तो नारद मुनि ने प्रयत्न किया तो भी नहीं जगी। तो ये जो बात है, तो नारद मुनि किसको बता रहे हैं? तो सनकादिक ऋषि मुनि जो उनको बता रहे हैं। तो सनकादि का मतलब आप समझिए कि सनक, सनंदन, सनातन और सनत कुमार। ये जो सनक है ये ऋषि पुत्र है, ऐसे समझ लो। उनके बारे में वो लोग बता रहे हैं भगवान, पता है कि ऐसी स्थिति में Shrimad Bhagwat सुनाने से वे कैसे जागेंगे? तो आपको भी प्रश्न उठता होगा। देखो मैं आपको सही बताता हूं कि you are very luckiest person on this planet. आप बोलेंगे गुरुजी आप कैसे बता रहे हो? अरे ये भागवत की कथा सुनना बड़ा भाग्य है, बड़ा भाग मानुष तन पावा। ये जो समय है ना, तो यदि एक व्यक्ति रहता है तो देखो ये शरीर की बात सुनता है कि मेरे जीवन में कैसे विकास हो, तो देह तादात्म्य को पुष्ट करने वाले बहुत वीडियो आपको मिल जाएंगे।
आपकी अन्नमय कोश को, अन्नमय का मतलब शरीर को पुष्ट करने वाले वीडियो मिलेंगे, ज्ञान मिलेगा। फिर आपका दूसरा जो कोश है प्राणमय शरीर, तो आपके प्राणों को शक्ति देने वाले भी वीडियो मिल जाएंगे आपको। फिर मनोमय कोश है, मन को कैसे सुदृढ़ करे, मन की शक्ति को कैसे बढ़ाए, वो भी आपको वीडियो मिल जाएंगे। फिर विज्ञानमय कोश है, आपको विविध प्रकार का ज्ञान मिलेगा। जैसे आप ऐसे ऐसे वीडियो रहता है तो आपको बहुत प्रकार के ज्ञान मिलता है। ऐसे भी वीडियो मिलेंगे, अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश। और फिर जो आनंदमय कोश है, जैसे आनंद आने वाला मनोरंजन का जो चैनल रहता है उसमें बहुत से व्यूज होते हैं, ऐसे आप भी देखते होंगे और अच्छी बात है, ऐसा नहीं है, तो वो भी मिलेगा। मगर आपका जो चैतन्य है, आपकी जो आत्मा को जगाने वाला वीडियो, ये जो नैमिषारण्य में कभी-कभी मिल जाता है। और मेरा सौभाग्य है कि मुझे प्रभु प्रेरणा करता है। देखो ये है तो मैं क्या कितने वीडियो बना सकता हूँ। देखो पहला है मैं अन्नमय कोश, जैसे आपका शरीर को कैसे स्वस्थ रखे, एक्यूप्रेशर है, ऐसे बहुत से, जैसे शरीर में ये खाओ, आयुर्वेदिक का उपाय बताता हूँ, ऐसा भी बता सकता हूँ अन्नमय कोश के बारे में। फिर आपके प्राण कैसे सुदृढ़ हो जाए, ऐसा भी वीडियो की चैनल बना सकता हूँ। फिर तीसरा है आपका मन की शक्ति, मोटिवेशनल चैनल भी बना सकता हूँ। जैसे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो मोटिवेशनल चैनल भी बना सकता हूँ। फिर आपको बहुत प्रकार का, मेरे, मैं तो पढ़ता ही रहता हूँ, मैं स्टूडेंट हूँ, तो मेरे पास बहुत प्रभु की कृपा से ज्ञान है, तो मैं आपको, मैं आपको एक के बाद एक के बाद ज्ञान देता रहूँ तो आपका विज्ञानमय कोश भी पुष्ट, पुष्ट हो जाएगा। और यदि मनोरंजन की भी चैनल बनाऊँ तो आपका भी, मगर मैंने सोचा कि मेरा कर्तव्य क्या है, what is my duty towards you, आपका जो समय है, तो मैं इसलिए मैंने सोचा कि जो अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश, आनंदमय कोश, ये देह है, तो देह भाव को पुष्ट क्यों करूं, आपका आत्मा को क्यों न मैं जगाऊं। मुझे एक अवसर मिला है, आप मुझे देख रहे हैं, तो ये जो बातें हैं, तो मैंने वेद वेदांत की ध्वनि और गीता पाठ करके उन्होंने बहुत जगाया। अब गीता, लोग मुझे पूछते हैं गुरुजी मैं रोज गीता का पाठ करता हूँ, करती हूँ। मतलब कौन करता है? बोलता है मैं करता हूँ। अरे मैंने बोला भगवान देखो आपका मैंपन है, जब मैं था तब तू नहीं, अब तू है तब मैं नहीं, प्रेम गलियति संकरी तामे दोनों समय। गीता का पाठ कौन कर रहा है भाई? अरे आपसे हो रहा है। ओ प्रभु, जैसे आपने सुनते खाना कौन खा रहा है? बोलते हैं मैं खा रहा हूँ। तो हजम कौन कर रहा है, पाचन कौन कर रहा है? तो बोलते हैं मैं ही कर रहा हूँ, मेरी पाचन। अरे भाई सुनो, भगवत गीता का जो श्लोक आप सुनते हैं ना, अहम वैश्वानरो भूत्वा प्राणिनां देहमाश्रितम प्राणापानौ समायुक्तम पचाम्यन्यम चतुर्विधम, तो ये श्लोक को समझे।
आ, मैंने वेद वेदांत की ध्वनि और गीता पाठ करके उन्होंने बहुत जगाया। किसको? भक्ति, ज्ञान और वैराग्य वैराग्य को, मगर वो तीनों नहीं जगे। उसका मतलब यदि आपके भीतर भक्ति का उदय करना है, if you want to have that भक्ति, ज्ञान और वैराग्य manifest in your in your heart, है आपके चैतन्य में, आपके जो जगह, तो ये जो आप उपाय कर रहे हैं ना वो पर्याप्त नहीं है, ऐसे मैं बता रहा हूँ। ये नारद मुनि ने भी करके देखा। ऐसी स्थिति में shrimad Bhagwat सुनने से कैसे जागेंगे? क्योंकि उस कथा के प्रत्येक श्लोक और प्रत्येक पद में तो वेदों का ही सारांश है। आप लोग शरणागत वत्सल है और आपके दर्शन कभी व्यर्थ नहीं होते, इसलिए मेरा ये संदेह दूर कीजिए, इस कार्य में विलंब न कीजिए। ये जो नारद मुनि है वो ऋषि पुत्र है, ऋषि लोगों है, जो जैसे बोलते हैं सनकादिक है, तो सनक, सनंदन, सनातन और सनत कुमार, ये जो चार ऋषि कुमार है उनसे बता रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ तो आपके जो उपाय कर रहे हैं। तो देखो क्या होता है कि कोई गुरु के पास जाना है और फिर जो कीर्तन है वही करना है। कलौ केशव कीर्तन। मैं आपको सच बताता हूँ, मेरे पास लोग आते हैं और बोलते हैं गुरुजी मैं आपकी वीडियो देखता हूँ। मैं क्या आप मैंने जो बताया शब्द विचार और चित्र करते, अरे बोलते हैं गुरुजी ये नहीं हो रहा है, तो चलो कीजिए। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। देखो प्रेम से बोल रहा हूँ कि आप जितना टाइम वीडियो देखते हैं, सुनो आपके जीवन में जैसे सोशल मीडिया, तो क्या इसमें से कितना समय आप शब्द भगवान का नाम लेते हैं, या तो माला कीजिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आप, आप आपने देखो मेरा काम गुरु का है ना, तो प्रज्वलित करना है, मुझे आपको जगाना है, उत्तिष्ठित है जागृत है। आपके स्वयं को पहचानो, आप कौन हो, आपके स्वरूप को पहचानो। आप ये जो अन्नमय कोश नहीं हो, न मे मृत्यु शंका, न मे, आप मरने वाले भी नहीं हो, आप जन्मे भी नहीं हो। अरे गुरुजी क्या बात कर रहे हो? न मे मृत्यु शंका, न मे जाति भेद, पिता नैव मे मा, पिता नैव मे नैव माता न जन्म, बंधु न मित्रम, गुरु नैव शिष्य, चिदानंद रूप। आपके स्वरूप को पहचानना, ये भागवत का जो, जो उद्देश्य है, भागवत ये महान क्यों है कि वो आपके जो ये भागवत को लोग बोलते हैं कि परमहंसों की संहिता है। ये भागवत बहुत बड़ा एक अनूठा ग्रंथ है, भगवान का वांग्मय स्वरूप है। तो देखो अभी हम थोड़ा आगे चलते हैं, तो ये बात है, तो उसमें अभी आपको ये वीडियो का जो सारांश मालूम पड़ गया, ये जो पर्टिकुलरली वीडियो है, उस श्लोक जो है वो 64 है और भागवत महात्मा का दूसरा अध्याय है, ऐसा समझ लो। उसमें से मतलब है कि वेद वेदांत का ध्वनि और गीता पाठ, मीन्स कोई भी पाठ करो। लोग बोलते बोलते मैं गुरुजी जब शनिचर आता है, शनिवार सैटरडे, तब एक सौ आठ हनुमान चालीसा करता हूँ। मैं बोला क्या करते हो? बोले बोलिए। तो वो स्वरूप बढ़ जाते हैं। ओम श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार, बरनउँ रघुवीर विमल जो दायक फल चार, बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। ऐसे लोग बोलते हैं। मतलब भाई श्री का मतलब क्या, गुरु का मतलब क्या, श्री गुरु और चरण का मतलब क्या? अरे बोलते गुरु जी ऐसी कोई सोचने की बात रहते, हम तो यही सोचते महावीर जब नाम सुनावे ना सेरो। तो मैंने देखा है कि हनुमान चालीसा जब आप पढ़ते हैं तो आठ से नौ या दस मिनट होती है नॉर्मली जनरली। तो क्या आप दस पंद्रह मिनट हनुमान चालीसा पढ़ने के बाद जैसे एक मंत्र करते हैं, श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम, बोलते नहीं वो गुरु जी नहीं होता है। तो देखो संकल्प कीजिए, मेरे सामने संकल्प है, मैं आज संकल्प करता हूँ कि मैं रोज शब्द मीन्स एक माला करूंगा, मीन्स मेरा स्वरूप का चिंतन करूंगा और फिर मानस पूजा करूंगा। ओम नमः। आपका शुभ हो, कल्याण हो, मंगल हो। May God bless you. मेरे साथ बोलिए, आनंद में रहो, मौज में रहो, हर हाल में खुश रहो। Enjoy every moment of the life. ओम नमः, ओम नमः।